हेलो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता है आपका होश्ट हैं दोस्ट नेल कुश्वाहा और आज मैं आप सभी को ले करा गया हूँ और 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 को एक नए तरीके से दिखाने के लिए सुदूर पहारों के उपर मैं चड़ गया हूँ और चीजों को मैं दिखाने के कोशिश कर रहा हूँ और चारो तरफ का व्यू देख़िये कितना ही शांदार हो गया और मैं आप सभी को एक चीज और बता दूं दोस्तों एक बात और बता दूं यह जो पूल के पास में जो पानी आया है ना यह लगभग पिछले साथ से आठ सालों बाद आया है क्योंकि बारिस इतनी अच्छी हो नहीं रहे थे लेकिन इस बार अच्छी बारिस हुई हम लोग जब छोटे थे तो पानी तो मत पुछे पानी यह एक भी टीले आप सभी को अच्छी बारिस हुई है इसलिए पानी यह सब इधर तक आ गया है तो इधर तक यह तब पानी यह सब पानी आता ही नहीं था तो मैं सुचा कि क्यों ना आज सुदूर पहारों के ऊपर चढ़कर अहरोरा घाटी को मैं अलग तरीके से मैं आप सभी के समक्ष प्रस्तूत कर है लगबख शाम के पांच बज गये हैं हलका हलका देखिए हलका क्या काफी है धूंद है अब आने लगा और इधर में देखिए मैं आप सभी को खुबसूरत व्यू दिखाता हूं एक बार फीर से यह देखिए सामने आप सभी को जो सफे सफे दीख रहा होगा ना चेले थ यहां इस टाइम खड़ा हूं यह देखिए यहां मैं आप सभी को खाई देखाता हूं कि यह देखिए ज़र उस जमाने में खनन का भी काम किया गया है तो है ना खुबसूरत तो मैं सुचा कि क्यों आज कुछ अलग तरीके से अहरोरा को दिखाऊं नहीं तो मैं जब भी द देखिए इधर में खड़ी पहारे आपको देखने को मिलेंगी मस्त एकदम शांदार और इधर में देख सकते हैं मैं पहार के उपर हूं तो यह देखिए पत्थल उत्थल सब इधर पड़े हुए हैं मस्त खुबसूरत लग रहा है बारिस चला गया है तो देखिए अब य सब्सक्राइब कर लें और यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कर लें बाबाय टेक केर मिलते हैं ऐसे शांदाए वीडियोस के साथ